नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसेमंद चैनल इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। मैं हूं आपके साथ पराग गुप्ता। स्पेशल रिपोर्ट में बात होगी लोकसभा चुनाव को लेकर। दरअसल समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव आगामी लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। सूत्रों के मुताबिक अखिलेश सिर्फ प्रचार की कमान संभालेंगे। वो अपना सारा फोकस प्रचार की कमान पर ही रखेंगे और इसी कमान पर वो लगाना चाहते हैं। पहले कन्नौज से चुनाव लड़ने की बात सामने आ रही थी। बता दें कि समाजवादी पार्टी ने 19 फरवरी को 11 उम्मीदवारों को मैदान में उतारा। इससे पहले पार्टी 16 उम्मीदवार उतार चुकी है। सपा अध्यक्ष की पत्नी और सांसद डिंपल यादव की उम्मीदवारी का भी ऐलान हो चुका है। वो मैनपुरी से चुनाव लड़ेंगी, लेकिन ये अभी तक सस्पेंस ही बना हुआ था कि अखिलेश यादव आखिर कहां से चुनाव लड़ेंगे। वहीं पूर्व सीएम अखिलेश यादव मार्च 2022 से उत्तर प्रदेश विधानसभा में विपक्ष के नेता हैं और यूपी के करहल से विधायक हैं। 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव में वो पहली बार विधायक चुने गए थे। उससे पहले 2019 के लोकसभा चुनाव में वो आजमगढ़ सीट से सांसद बने थे, लेकिन 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव में करहल से विधायक बनने पर उन्हें सांसद के पद से इस्तीफा देना पड़ा था। अखिलेश यादव अब तक चार बार लोकसभा के सदस्य के रूप में चुने गए हैं और 2024 के चुनाव में वो उम्मीदवार बनेंगे या नहीं, ये सबसे बड़ा सवाल रहा। अब इसी मुद्दे पर करेंगे चर्चा। आज की बड़ी बहस एक खास पैनल के साथ होगी, लेकिन उससे पहले कुछ बयान आपको सुनवाते हैं।
देखिए, समाजवादी पार्टी की स्थिति लोकसभा चुनाव में क्या है हम सभी जानते हैं। समाजवादी पार्टी के नेता जानते हैं कि लोकसभा में एक सिरे से समाजवादी पार्टी को नकारने का काम उत्तर प्रदेश की हमारी सम्मानित जनता ने किया है, और इसलिए किया है कि पीडीए का नारा देने वाली जो समाजवादी पार्टी है वो सबसे बड़ी दुश्मन अगर किसी की है तो पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक समाज की है। जो अभी राज्यसभा सांसद भेजने की जब बात आई, समाजवादी पार्टी के पास ये ताकत थी कि राज्यसभा भेज सकते थे, तो उस राज्यसभा में पीडीए की उनको याद क्यों नहीं आई? एक भी अल्पसंख्यक समाज का कोई उनको कोई नेता नहीं मिला जिसको राज्यसभा भेज सकते थे। लेकिन समाजवादी पार्टी का असली चाल चरित्र और चेहरा यही है। और जिस समाज को समाजवादी पार्टी ने धोखा दिया है वो समाज ने भी अब ठान लिया है कि समाजवादी पार्टी को सही तरीके से जवाब देगा। इसीलिए समाजवादी पार्टी के नेता डरे हुए हैं, हताश हैं और निराश हैं। 24 का परिणाम सब कोई जानता है कि देश में मोदी की गारंटी के अलावा और कुछ नहीं चलने वाला, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने ईमानदारी से समाज के, जनता के, भारत के विकास के लिए, तरक्की के लिए, भाईचारे के लिए जो काम किया है वो अभूतपूर्व है और जनता को मोदी की गारंटी में।
तो आज हम इसी मुद्दे पर करेंगे चर्चा। अखिलेश यादव को लेकर जो खबरें सामने आ रही हैं कि वो लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ने जा रहे हैं, इससे क्या इंपैक्ट समाजवादी पार्टी पर होगा, या फिर जो खबरें हैं कि अखिलेश यादव अपना पूरा फोकस जो है वो प्रचार प्रसार पर लगाएंगे, बाकी उम्मीदवारों को जिताने में लगाएंगे। क्या कुछ रणनीति समाजवादी पार्टी की आगे की है, इसको समझने की कोशिश करेंगे।
इस रणनीति के पीछे का कारण क्या है, मकसद क्या है और किस तरह लोकसभा चुनाव को लेकर समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव चल रहे हैं, इस पर आज हम बात करेंगे स्पेशल रिपोर्ट में। हमारे साथ इस वक्त वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर राजीव शर्मा स्टूडियो से जुड़ गए हैं। डॉक्टर राजीव शर्मा जी, आपका बहुत स्वागत है सर इंडिया न्यूज में। सबसे पहला सवाल यही है कि अखिलेश यादव को लेकर तमाम तरीके की चर्चाएं हो रही थी कि यहां से लड़ेंगे, वहां से लड़ेंगे। लोगों के जहन में यही सवाल था कि आखिर कहां से लड़ेंगे अखिलेश यादव लोकसभा का चुनाव। लेकिन अब यह खबर है कि वो विधायक ही बने रहेंगे, वो विपक्ष के नेता ही यूपी विधानसभा में बने रहेंगे, लोकसभा का चुनाव अखिलेश नहीं लड़ने जा रहे हैं। कैसे सर इसको आप देख पा रहे हैं राजीव जी?
देखिए पराग जी, ये अभी सोर्सेज कह रहे हैं, समाजवादी पार्टी ने अपनी तरफ से ऐसा कुछ नहीं कहा है, अखिलेश यादव ने अपनी तरफ से ऐसा कुछ नहीं कहा है और अभी तक सिर्फ 27 सीटों का ही उन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि कौन कहाँ से लड़ेगा।
बिल्कुल।
तो अभी तो इनके पास तो टोटल तिरसठ सीटें हैं ना, तो ये कहीं से भी लड़ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
अखिलेश यादव का ऐसा नाम है, वो जहां खड़े हो जाएंगे तो अगर जीतने की स्थिति में ना हो तो उनको हराना भी मुश्किल होगा।
हम्म।
तो ये अभी कहना बहुत जल्दबाजी है कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे या लड़ेंगे या क्या करेंगे। बहुत सारी चीजें हैं, अभी इलेक्शन डिक्लेयर भी नहीं हुआ है, तो बहुत सारी चीजें हैं।
हम्म।
अभी जो लोग ये कहते हैं कि सब वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, इसको पूरी तरीके से सही नहीं माना जाना चाहिए।
हम्म।
27 सीटों पर सिर्फ केवल उनके अभी कैंडिडेट भी खड़े हुए हैं, कुछ कैंडिडेट अब भी वापस हो सकते हैं, कुछ नए आ सकते हैं, और जो बाकी सीटें हैं उनका उनका जो इक्वेशन है वो आगे चल करके वो सारा क्लियर होगा।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए अभी ये नहीं कहा जाना चाहिए।
हम्म।
हाँ, आप अगर एक जर्नलिस्ट की हैसियत से अगर आप मुझसे पूछ रहे हैं तो मैं आपको ये बता दूं कि लोकसभा चुनाव बहुत कठिन है और इस कठिनाई के दौर में अखिलेश यादव अपनी साख को दांव पर नहीं लगाना चाहेंगे, तो ये एक बहुत बड़ा कारण है।
जी।
और आप जानते हैं कि पीएम मोदी तो मौके को बनाते हैं, उन्होंने अभी राहुल गांधी के एक बयान को भुना लिया और राहुल राहुल गांधी की पार्टी के साथ में समाजवादी पार्टी का गठबंधन तय हो गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मोदी की कही हुई बात का असर केवल एक सीट पर नहीं हुआ, वो पूरे उत्तर प्रदेश में हुआ। तो अखिलेश यादव को बहुत सोच समझ के कदम रखना उठाना होगा। और जिस तरीके से लोग कह रहे हैं कि साहब के भी नहीं लड़ रहे हैं, तो नहीं लड़ने के पीछे एक कारण ये हो सकता है, अब हालांकि ये हो सकता है, ये कोई पक्का दावा नहीं है, ये हो सकता है कि मोदी के रणनीति के आगे अखिलेश अभी अपने आप को थोड़ा सा कमजोर समझ रहे हैं, इसलिए वो अपनी साख को दांव पर नहीं लगाना चाहते।
हम्म। हम्म। और एक सवाल फिर यह भी उठेगा ना कि आप पहले सांसद थे, उसके बाद आपने 2022 में विधानसभा का चुनाव लड़ा, आप चाहते थे कि विधानसभा में आप आ, आ, जो यूपी की सरकार है उससे सवाल जवाब करें, विपक्ष के नेता भी हैं, आप फिर से अगर सांसद बन जाएंगे तो फिर ये हो जाएगा कि साहब क्या आप यूपी की राजनीति से निकलकर फिर से केंद्र की राजनीति में जाना चाहते हैं। तो इन सब चीजों को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, ये वाजिब सवाल है कि क्या अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश को छोड़ेंगे?
हम्म।
क्या अपनी जमीन को छोड़ करके वो केंद्र में जाएंगे? अगर वो उत्तर प्रदेश छोड़ रहे हैं तो उत्तर प्रदेश की जमीन किसके लिए छोड़ेंगे? क्या डिंपल यादव के लिए? चाचा के लिए तो वो छोड़ नहीं सकते, ये सब जग जाहिर है।
हम्म।
तो क्या डिंपल यादव को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं?
हम्म।
अगर अखिलेश यादव ने यह तय कर लिया है कि अगली मुख्यमंत्री के तौर पर या वो अखिलेश अध्यक्ष के तौर पर डिंपल यादव को प्रोड्यूस करना चाहते हैं, उनका प्रस्तुतिकरण करना चाहते हैं, तब तो वो छोड़ना चाहेंगे उत्तर प्रदेश को और लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, वो केंद्र की राजनीति करेंगे और एक उनका एक मजबूत स्तंभ या उत्तर प्रदेश में होगा।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो अलग बात है कि वो उत्तर प्रदेश में आगे क्या स्थिति बनती है, लेकिन अगर अखिलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ते हैं तो इसका मतलब आप ये समझ लीजिए कि वो उत्तर प्रदेश में एक नए ध्रुव को खड़ा करने जा रहे हैं जो उनका स्थान ले सकता है।
हम्म। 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 ठीक है सर, आप आप बने रहिए हमारे साथ। पॉलिटिकल एक्सपर्ट मनीष अग्रवाल जी भी जुड़ गए हैं। मनीष जी आपका स्वागत है, आपके पास मैं आऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं एक बार हम लखनऊ चलते हैं। हमारे संवाददाता अभिषेक सिंह, माफ कीजिएगा रवि कुमार इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं लखनऊ से हमारे संवाददाता। रवि, अभी क्या चर्चाएं हैं लखनऊ में अखिलेश यादव के चुनाव लड़ने या फिर ना लड़ने को लेकर?
की अगर बात करें तो पूर्व जो बीते हुए जो चुनाव है, अगर हम पूर्व के लोकसभा चुनाव की बात करें या उसके पहले जो विधानसभा चुनाव की बात करें तो उसके पहले चुनाव हुआ था उसमें अखिलेश यादव है वो मुख्यमंत्री के तौर पे थे। हालांकि वो समाजवादी पार्टी के तरफ चुनाव लड़ा गया था और उसमें नेता मुलायम सिंह यादव और तमाम तरह जो उनके साथ बड़े चेहरे वो भी उस वक्त मौजूद थे जब सरकार बनी थी। उसके बाद की अगर बात करें तो बीजेपी ने सरकार बनाई, लेकिन उस वक्त जब चुनाव लड़ा गया था उसमें कांग्रेस पार्टी के साथ में थे और राहुल गांधी और अखिलेश यादव साथ में नजर आए थे उस वक्त। उसके बाद भी चुनाव की बात करें तो लोकसभा चुनाव में बीएसपी के साथ चुनाव लड़ा गया था जिसमें बीएसपी को दस सीटें मिली थी। उसके बाद पीछे अगर विधानसभा चुनाव की बात करें तो उसमें भी सहयोगी दलों के साथ में अखिलेश यादव ने एक्सपेरिमेंट किया था, लेकिन हालांकि सीटें जरूर बढ़ी थी।
हम्म।
हालांकि अब चुनाव के बाद कई सारे लोग हैं वो अलग अलग चले गए, लेकिन अब इस वक्त की चुनाव की बात करें तो ये चुनाव इस वक्त बेहद ही गंभीर है, क्योंकि जिस तरीके से जो इंडिया गठबंधन बना हुआ है और जिस तरह से वो चुनाव में लगातार जैसे तारीखें करीब करीब आ रही वैसे वैसे दिन प्रतिदिन कुछ नए घटनाक्रम हो रहे हैं। विधानसभा चुनाव में जिस तरीके से आरएलडी का साथ लगातार बना हुआ था, हालांकि अभी तक आरएलडी की तरफ से किसी ने यह नहीं कहा कि बीजेपी की तरफ जा रहा है, लेकिन जिस तरीके से झुकाव है वो देखने को मिला है कि अगर आरएलडी अगर बीजेपी के साथ चली जाती है तो पश्चिम में जो नजर बना के बैठी समाजवादी पार्टी उसका क्या हाल होगा।
हम्म।
कांग्रेस हालांकि दो दिन पहले पूरी तरह गठबंधन की तस्वीर साफ हो चुकी है। पल्लवी पटेल नाराज है, स्वामी प्रसाद मौर्य ने भी साथ छोड़ दिया है, और सुभाषपा प्रमुख सुहेल देव ओम प्रकाश राजभर भी जो है साथ छोड़ चुके हैं। तो ऐसे में सबसे बड़ी बात यह है कि अब जो लोग बचे, यानी कांग्रेस, उसके अलावा समाजवादी पार्टी, ये दो दल बचे हुए हैं जो अभी फिलहाल जो चीजें नजर आ रही है। ऐसे में तिरसठ सीटों पर चुनाव लड़ना है। पूर्व के चुनाव के नतीजों की बात करें तो अभी अखिलेश यादव के पास बड़े चेहरों के नाम पर अखिलेश यादव है, शिवपाल यादव है या बाकी कुछ चेहरे और है।
हम्म।
तो ऐसे में चुनौती जरूर बड़ी है, क्योंकि अगर आपको ये 2024 के लोकसभा चुनाव में अच्छा परफॉर्मेंस करना है तो जाहिर है कि आपको मजबूती चुनाव भी लड़ना है।
हम्म।
ऐसे में अगर अखिलेश यादव अगर चुनाव लड़ते हैं किसी भी सीट से तो उन सीटों पर जीतना उनके लिए बड़ी चुनौती रहेगी और कहीं अगर वो सीटें छूट जाती है तो वो आगे के लिए नुकसान करेगा, यानी आगे राजनीति के लिए कहीं ना कहीं दिक्कत पैदा करेगा। तो ये भी चीजें हो सकती है कि चुनाव लड़े, ये भी चुनाव ना लड़े, लेकिन अभी फिलहाल ये सारी चर्चाएं हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन सबसे बड़ी बात जिम्मेदारी, क्योंकि अब समाजवादी पार्टी में मुलायम सिंह यादव भी नहीं रहे हैं, अब शिवपाल यादव जरूर है, लेकिन पूरी जिम्मेदारी है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर अखिलेश यादव पे है। समाजवादी पार्टी का जो भी परिणाम होगा नतीजों के बाद से, उसके बाद आगे की दिशा और दशा है वो तय होगी। तो अखिलेश यादव के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है, अब उनको तय करना है किस तरीके से चुनाव लड़ा है, जो भी जिनको जिम्मेदारी फिलहाल उन्होंने जिसे टिकट फाइनल किया तो उसके बाद फिर कांग्रेस पार्टी को लेकर, यानी अब जो गठबंधन का, आ, का जो फाइनल होने के बाद अब जो, आ, जो बंटवारा हो रहा है सीटों का, या सत्रह और जो तिरसठ सीटों पर लड़ने की बात हुई, ऐसे में अपना दल को अखंडवादी को भी मनाना है या उसके बाद जो सहयोगी दल है उनको किस तरीके से ध्यान में रखना, ये चुनौती जरूर है।
हम्म। जी।
अब ये देखना होगा कि अखिलेश यादव किस तरीके की चुनौती से निपटते हैं, क्योंकि 2024 में अगर अच्छा रिजल्ट नहीं आता है समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के साथ जो चुनाव लड़ा जा रहा है, तो कहीं ना कहीं अगला जो चुनाव दो हज़ार सत्ताईस में होगा उसके लिए कहीं ना कहीं बड़ी चुनौती जरूर होगी।
हम्म। हम्म।
जी।
चलिए रवि, आप बने रहिए हमारे साथ। अब मैं मनीष अग्रवाल जी के पास चल रहा हूं। मनीष जी, मैं चाहता हूं सर आप दोनों पहलुओं पर एनालिसिस करें। अखिलेश यादव चुनाव लड़ें या ना लड़ें, अभी इस बात की चर्चा है, अभी सूत्रों के हवाले से इस तरह की खबरें हैं, कोई पुख्ता तौर पर आधिकारिक तौर पर पार्टी ने स्पष्ट नहीं किया है, तो आप कैसे देख रहे हैं सर?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि रीजनल पार्टीज के जो नेता ये महत्वाकांक्षा रखते हैं कि वो कभी ना कभी चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं, और विपक्ष में जो प्रतिपक्ष के नेता हैं वो कभी भी लोकसभा चुनाव को जाके टेस्ट नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि उन्हें अंदर ही अंदर मालूम है कि इस समय लोकसभा चुनाव की लहर उनके पक्ष में नहीं है।
हम्म।
जैसे आप देखिए अखिलेश यादव जी, तेजस्वी यादव जी, ये कोई भी लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ेंगे, क्योंकि इन्हें मालूम है कि हम एक मजबूत विपक्ष हैं और हम इतनी इसी स्थिति को मजबूत करते हुए चीफ मिनिस्टर की एस्पिरेशन को जिंदा रख सकते हैं। अगर हम अभी से दिल्ली जाने की प्लानिंग कर लेते हैं तो ये जो हमारा प्रतिपक्ष के नेता का पद है, इसको संभालने के लिए उनके पास कोई अच्छा नेतृत्व नहीं दिखता है।
हम्म।
जैसे मेरे अभी पत्रकार मित्र कह रहे थे कि क्या वो डिम्पल यादव को प्रमोट करेंगे, तो मुझे नहीं लगता वो कभी भी डिम्पल यादव के संग ये रिस्क लेना चाहेंगे, क्योंकि पार्टी संगठन के रूप में मजबूत करने का दायित्व माननीय मुलायम सिंह के बाद शिवपाल यादव का था।
हम्म।
लेकिन आपने देखा जो भी डिफरेंसेस रहे, जो भी उन लोग के आपस में संबंध रहे, लेकिन फिर भी आज शिवपाल यादव जी का टिकट डिक्लेयर हो चुका है।
जी।
और मुझे ऐसा लगता है कि अखिलेश यादव या तेजस्वी यादव या और भी रीजनल पार्टीज, जैसे आप देखते होंगे आम आदमी पार्टी में केजरीवाल जी हैं, ममता बनर्जी जी हैं, जिनकी अपनी रीजनल एस्पिरेशंस हैं, प्रदेश की एस्पिरेशंस हैं, वो कभी भी लोकसभा के चुनाव की हीट को टेस्ट नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि उन्हें मालूम है कि इसका रिजल्ट मोर और लेस क्या होना है और इसमें वो अपने राजनीतिक भविष्य को दाव पे नहीं लगाना चाहेंगे।
हम्म।
इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि ये सारे कयास, ये सारी न्यूज, सारे सूत्र आपके सही कह रहे हैं। अखिलेश जी चुनाव लड़वाएंगे, लेकिन वो चुनाव नहीं लड़ेंगे और अपने आप को विपक्ष के नेता के रूप में यहाँ और मजबूत करने की कोशिश करेंगे, जिससे कि वो 2027 में एक और अच्छे रूप से प्रदर्शन कर सके। क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि एमएलसी चुनाव में उनके पास नेता प्रतिपक्ष की भी सीट अब नहीं रह गई है, वो 10 सीटें भी नहीं है जिससे वो नेता प्रतिपक्ष बना सके।
हम्म।
तो उनके पास एक ही नेता प्रतिपक्ष का दर्जा है और उसको वो इस चुनाव में दांव पे लगा के खोना नहीं चाहेंगे।
हम्म। एक चीज और सर मैं आपसे समझना चाह रहा हूं मनीष जी, चूंकि इस तरह की बातें लगातार होती रही हैं कि समाजवादी पार्टी ने जब जब अलायंस किया तब तक वो कामयाब नहीं हो पाई है, तो क्या ये भी एक चुनौती अखिलेश यादव इसको चुनौती के रूप में ले रहे हैं? चूंकि इससे पहले भी कांग्रेस के साथ गठबंधन कर चुके हैं, एक बार फिर से अगर साथ आ रहे हैं तो एक बड़ी जिम्मेदारी भी उनके ऊपर पार्टी की है।
देखिए, ये देश में सॉलिडारिटी दिखाने के लिए गठबंधन हो रहा है, वरना पीछे जैसे मायावती जी से गठबंधन हुआ या राहुल गांधी जी से गठबंधन हुआ, अपना वोट एक दूसरे को ट्रांसफर करा पाना बड़ा मुश्किल काम है।
हम्म।
आज तक कैंडिडेट्स नहीं है, कोई मिनिमम प्रोग्राम नहीं है, कोई एजेंडा नहीं है। और इसमें माननीय मुलायम सिंह की जो नीति पहले थी वो हमेशा बिल्कुल सही हुआ करती थी कि चुनाव अकेले अपने दम पे लड़ो और उसके बाद जैसी परिस्थितियां देखो वैसे सामंजस्य से लोगों के संग कोलैबोरेशन करो और अपनी और देश और पार्टी के हित के बारे में सोचो।
हम्म।
लेकिन अगर आप चुनाव से पहले गठबंधन करते हैं तो जैसे इस समय कांग्रेस पार्टी की स्थिति है कि उनके पास यूपी में वैसे भी जनाधार नहीं है, तो ये लोग सिर्फ एक व्यक्तिगत जाति के वोट के प्रति लड़ रहे हैं। ये उस वोट को कंसोलिडेट करना चाहते हैं, ये नहीं चाहते हैं कि वो दूसरी पार्टी की तरफ डाइवर्ट हो और ये उसी वोट को रोकना चाह रहे हैं।
हम्म।
लेकिन पिछले चुनावों में ऐसा प्रतीत हो रहा है कि बीजेपी की जो भी योजनाएं आती हैं, जैसे डीबीटीएल ट्रांसफर योजना है, बहुत सी ऐसी योजनाएं, महिलाओं के लिए योजना है, उसमें कोई भी ऐसा फर्क नहीं करा जाता कि वो कास्ट, क्रीड, रिलीजन के बेस पे हो। तो उनका बेनिफिट जब हर कास्ट के लोगों को मिल रहा है तो थोड़ा सा वोटर जो है नीचे से ट्रांसफर हो रहा है।
हम्म।
ये लोग इस चीज को अभी भी नहीं समझ पा रहे हैं कि पिछले लोकसभा चुनाव में भाजपा 224 सीटें 50% वोट से ज्यादा जीती थी और इस बार भाजपा जो 370 का नारा लगा रही है वो उसको उम्मीद है कि मैं पूर्ण बहुमत की सरकार 50% वोट से ज्यादा से जीतूंगी। और जिस दिन वो 272 प्लस सीटें 50% वोट से ज्यादा जीतने लगे और एक जाति के विशेष अधिकार का जो ये वो लोग वोट का दावा करते हैं वो खत्म हो गया, तो आगे के चुनाव भारत में फिर एक तरफा होते जाएंगे और इन लोगों को अपना राजनीतिक अस्तित्व तलाशना बड़ा मुश्किल होता जाएगा।
हम्म। हम्म, ठीक है। राजीव शर्मा जी, आपने तमाम तरह से जो रणनीतियां हैं वो अलग अलग पार्टीज की अलग अलग चुनाव में देखी हैं।
इस बार चूंकि 2024 का जो चुनाव है उसको बेहद खास माना जा रहा है, प्रधानमंत्री ने आंकड़ा भी पेश कर दिया और उन्होंने कहा कि आमतौर पर वो आंकड़ों के चक्कर में पड़ते नहीं है, लेकिन इस बार वो आंकड़ा भी बता रहे हैं। तो बीजेपी के लिए ऐसा लग रहा है कि ये चुनाव बहुत ज्यादा आसान हो गया है। तमाम मुद्दों को अगर हम देखें तो क्या विपक्ष के लिए, और खासकर हम उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें जो 80 की 80 लोकसभा सीटें हैं जिनको जीतने की बात बीजेपी कर रही है, उन पर अखिलेश यादव का फोकस इस बात पर है कि कैसे बीजेपी से हम सीटें छीनें और कैसे अपनी सीटों को बढ़ाएं। अब तो कांग्रेस पार्टी भी साथ में आ गई है।
देखिए, ऐसा है कि समाजवादी पार्टी का जो अभी तक फोकस है वो मुस्लिम बाहुल्य सीटों पर ज्यादा है या जहां पर यादव वोटर्स ज्यादा है वहां है।
जी, हम्म।
तो आप ये देखिए कि क्या यादव जो उनका कोर वोट बैंक था, क्या वो पूरी तरीके से इस समय समाजवादी पार्टी के साथ में है? अगर मुझसे बीइंग जर्नलिस्ट पूछा जाए तो मैं कहूंगा कि कोर यादव जो वोट वोटर उनका था वह पूरी तरीके से समाजवादी पार्टी के साथ नहीं है।
हम्म।
रहा मुसलमानों का, तो मुसलमान वोटर्स जो हैं वो कुछ इलाकों में, कुछ पॉकेट्स में तो उनके पास जाएंगे, लेकिन उतने नहीं जाएंगे जितने हमेशा जाते थे। एक अभी सर्वे हुआ है, उस सर्वे की रिपोर्ट यह है कि 9.1% मुस्लिम्स वोटर जो हैं वो बीजेपी के तरफ झुकते हुए दिखाई दे रहे हैं या झुक चुके हैं। और ये 2023 नवंबर 2023 का सर्वे है जिसमें यह बताया गया है।
हम्म।
अभी तक पिछले जितने भी चुनाव हुए हैं उसमें 1% 2% इतना ही सिर्फ वोट मिला है मुसलमानों का बीजेपी को।
हम्म।
अब हम हमारा जो मूल प्रश्न है कि क्या अखिलेश यादव चुनाव में उतरेंगे या नहीं उतरेंगे, तो पराग जी, अखिलेश यादव अपनी साख दांव पर नहीं लगाएंगे।
हम्म।
और जैसे मनीष जी कह रहे थे कि डिंपल को नहीं उतारेंगे, तो मैं भी नहीं कह रहा हूं कि वो डिंपल को उतारने जा रहे हैं, लेकिन वो अगर वो लोकसभा में चुनाव में उतरते हैं तो वो उत्तर प्रदेश में ध्रुव कौन सा खड़ा करेंगे अपने स्थान पर, ये एक प्रश्न है।
हम्म। हम्म।
और इस प्रश्न का जवाब, इस प्रश्न पर बहस मुहावसा समाजवादी पार्टी में भीतर ही भीतर हो रहा होगा, क्योंकि अगर समाजवादी पार्टी में अखिलेश यादव अपने या अपने परिवार, अपने नजदीक के अलावा किसी को देना चाहते तो वो शिवपाल यादव हो सकते थे, चचा हो सकते थे, लेकिन उन्होंने भले से उन्हें बदायूं से उतार दिया है, लेकिन वो शिवपाल को अपनी जगह प्रमोट कभी नहीं कर सकते।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये एक बड़ा प्रश्न है। और दूसरी बात यह है, हम वापस लौट करके आए कि आ, समाजवादी पार्टी क्या बीजेपी से सीट छीनने की स्थिति में है या छीनना चाहती है, तो कोशिश तो कोई भी कर सकता है, लेकिन वो अभी तक छीनने की स्थिति में नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
आपको पिछले चुनावों का थोड़ा सा ध्यान हो, जो रामपुर का उपचुनाव हुआ था, रामपुर में हमेशा मुस्लिम वोटर्स तय करते हैं कि कौन जीतेगा, और वहां आजम वहां आजम खां को हरा करके बीजेपी का प्रत्याशी जीता, ये अपने आप में एक चमत्कार है।
हम्म। हम्म।
और संभल में क्या होगा, संभल में आप ये देखें कि एक बार ये बर्क साहब हार चुके हैं 2014 में, और इस समय जो लहर बनी हुई है वो बीजेपी के पक्ष में है।
जी। जी।
तो इस समय समाजवादी पार्टी पूरी तरीके से ये कहे कि वो संभल जीत जाएगी, इसमें भी शंका है।
हम्म। हम्म।
आपने अभी देखा ही होगा संभल में प्रधानमंत्री खुद गए थे, उन्होंने कल्कि आश्रम का उन्होंने शिला शिलान्यास किया था।
जी।
और मोदी के जहां पैर पड़ जाएं वहां उस सीट पर बीजेपी के प्रत्याशी का हारना आज के दौर में तो नामुमकिन लगता है।
हम्म। क्योंकि आपने रामपुर का भी जिक्र किया, संभल का भी जिक्र किया, इसलिए मनीष जी के पास मैं चलकर बदायूं पर एनालिसिस चाहूंगा। बदायूं की सीट पर शिवपाल यादव को उतारकर अखिलेश यादव ने क्या मनीष ये बता दिया है कि अखिलेश यादव पूरी तरह से बीजेपी का मुकाबला करने के लिए तैयार भी हैं और उनको चिंता भी इस बात की है कि एक एक सीट कितनी जरूरी है, वो इस अहमियत को इस बार समझ रहे हैं 2024 के लोकसभा चुनाव में। और ये बदायूं की जो सीट शिवपाल यादव को दी गई है, क्या समाजवादी पार्टी के साथ साथ ये शिवपाल यादव की भी परीक्षा होगी? मनीष जी।
देखिए पराग जी, परीक्षा नहीं होगी। शिवपाल यादव को उतारने से पहले उन्होंने एक कैंडिडेट वहां पे चेंज करा है।
हम्म।
जैसे हमारे मित्र कहना चाह रहे थे, मैं आपको बताऊं कि ये जो मध्य प्रदेश में एक यादव सीएम बनाया गया, ये एक स्ट्रेटेजिकल मूव है।
जी।
जैसे वो बता रहे थे ना, टैक्टिकल शिफ्टिंग हो रही है मुस्लिम्स मतदाता में और यादव मतदाता में, तो इसका इम्पैक्ट वहां पे बिहार के चुनाव में दिख चुका है।
हम्म।
और उसी शिफ्टिंग को देखते हुए मद्देनजर बीजेपी ने एक यादव कैंडिडेट को मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया है और अब वो उसको प्रचार में भरपूर यूज करेगी यूपी में और ये दिखाने की कोशिश करेगी कि यादव यादव का सीएम प्रोजेक्ट करने में सोचते हैं मध्य प्रदेश वगैरह में, और हमने देखिए कि यादव को सीएम बना दिया है।
हम्म।
तो बदायूं या कोई भी सीट हो, ये टैक्टिकल शिफ्टिंग जो वोटों के नीचे से हो रही है ना, जो पार्टी के इंटरनल सर्वोज में निकल के आ रहा है, ये लोग उसका आकलन अभी नहीं कर पा रहे हैं।
जी।
इन लोग को कैंडिडेट्स डिक्लेयर करने में, कैंडिडेट चूज करने में तभी परेशानी हो रही है। और मैं फिर ये कहना चाहूंगा कि शिवपाल यादव जी जो है एक संगठन के बहुत कुशल नेता हैं, उनको संगठन मजबूत करने के रूप में यूज करना चाहिए।
हम्म।
एक लोकसभा की सीट पे एक्सपेरिमेंट करके उनके हार जीत से उनकी कार्यक्षमता की एनालिसिस नहीं हो सकती। वो संगठन के बहुत मजबूत नेता हैं, उनको संगठन मजबूत करने की जिम्मेदारी देनी चाहिए।
हम्म।
वो सबको जोड़ के चल सकते हैं। प्रतिपक्ष का नेता उन्हें बना के अखिलेश यादव को जाके केंद्र की राजनीति करनी चाहिए।
हम्म।
जैसे माननीय मुलायम सिंह यादव ने केंद्र की राजनीति करी थी और अखिलेश यादव जी को यूपी के सीएम में प्रोजेक्ट करा था और उसके बाद एक पूर्ण बहुमत की सरकार में पांच साल सीएम बना के भी रखा था।
हम्म।
तो अखिलेश यादव जी को पावर सेंटर बनने के साथ पावर डिस्ट्रीब्यूट करने का भी लॉजिक समझना पड़ेगा कि किसको हम पावर कैसे दें, कहां से वो मेटेरियलाइज होगी।
हम्म।
जैसे अभी हमारे मित्र कह रहे थे कि जो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं वो कल्कि धाम गए, तो वो एक स्ट्रेटेजिकल मूव है।
हम्म।
बीजेपी के सारे मूव जो है ना वो कहीं ना कहीं चुनाव से रिलेटेड होते हैं। उन्होंने संभल जाके एक मैसेज देना चाहा, आज उन्होंने रविदास जयंती पे बनारस से एक बहुत बड़ा मैसेज दिया है। तो वो हर समय प्रचार प्रसार के मूड में भी रहते हैं और लोगों की योजनाओं को भी देखते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
और मैं आपको ये और बताना चाहूंगा कि जहां तक मेरी जानकारी है, उनतीस फरवरी तक बीजेपी यूपी में जो सीटें हारी थी उनके वो लोकसभा की कैंडिडेट डिक्लेयर कर देगी, जिससे कि उन्हें चुनाव लड़ने का ज्यादा समय मिले।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए अखिलेश यादव जी को इन चीजों पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए कि मेरा संगठन कहाँ से मजबूत होगा, वनस्पत इसके कि मैं एक सीट हार जाऊं या जीत जाऊं।
हम्म। ठीक। हम्म। हम्म। राजीव शर्मा जी, दरअसल बात तो यही है कि अखिलेश यादव यूपी नहीं छोड़ना चाहते हैं, अखिलेश यादव अपनी जो पोजीशन है उससे नहीं डिगना चाहते हैं। क्या असल में यही बात है और इसीलिए नहीं चाहते कि शिवपाल यादव को आगे किया जाए या बाकी किसी नेता को आगे किया जाए?
देखिए, ऐसा है कि मैं मनीष जी की बात को आगे बढ़ाता हूं और फिर आपकी बात पर आता हूं।
हम्म।
शिवपाल को बदायूं से उतार करके अखिलेश यादव ने एक तीर से दो निशाने लगा दिए हैं।
जी।
अगर शिवपाल बदायूं लोकसभा सीट हार जाते हैं तो उनका एक तरीके से करियर खत्म हो गया।
हम्म।
उनको ना संगठन में जगह, ना पार्टी में, ना राजनीति में उनकी जगह बची। ये बात सही है कि शिवपाल बहुत अच्छे संगठन करता हैं। अगर समाजवाद समाजवादी पार्टी आज इस स्थिति में पहुंची है तो उसके पीछे शिवपाल एक रीढ़ की हड्डी की तरह उन्होंने काम किया है।
जी।
मुलायम सिंह इस बात को जानते थे और इस चीज को अमर सिंह, स्वर्गीय अमर सिंह भी जानते थे।
हम्म। हम्म।
और आपको मैं एक पुरानी बात याद दिला दूं कि जब मुलायम सिंह यादव अखिलेश यादव को आगे लेके आना चाहते थे तो अमर सिंह ने इसका पार्टी के भीतर, पार्टी के बाहर, पार्टी के बाहर मंचों पर अपनी पूरी रणनीति से, पूरी कूटनीति से उसका विरोध भी किया था।
हम्म। हम्म।
और वो चाहते थे कि शिवपाल को मुलायम सिंह के बाद अगर किसी को पार्टी में जगह मिले तो शिवपाल को मिले।
हम्म।
लेकिन जिस तरीके से कांग्रेस में होता रहा है पुत्र व्यामोह, उसी तरीके से समाजवादी पार्टी में भी पुत्र व्यामोह रहा।
हम्म।
मुलायम सिंह यादव पुत्र व्यामोह में पड़े रहे और उन्होंने भाई को जो रुई रीढ़ की हड्डी की तरह साथ में खड़ा था उसे अनदेखा किया और बेटे को ज्यादा महत्व दिया।
ठीक। हम्म। हम्म।
और आज उसी का कारण है कि आज अखिलेश एक दिखाई देते हैं, दूसरा कोई नेतृत्व दिखाई नहीं देता, कोई ध्रुव दिखाई नहीं देता है समाजवादी पार्टी में।
हम्म। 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 हम्म।
और अगर वास्तव में अखिलेश यादव अब भी जागते हैं तो उन्हें अपने बाद शिवपाल को सबसे महत्वपूर्ण पद, सबसे महत्वपूर्ण जिम्मेदारी समाजवादी पार्टी में देनी चाहिए।
हम्म। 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 बिल्कुल, देखिए आपने जो जवाब दिया ना, मैंने वही सोचकर दरअसल मनीष जी से सवाल भी पूछा था, क्योंकि शिवपाल यादव और अखिलेश के बीच में किस तरीके की तनातनी रही है 2017 के पहले हम सबने देखा। अब बदायूं से एक तीर से दो निशाने, आपकी बात अपनी जगह बहुत वाजिब है। एक मैं छोटा सा रिएक्शन रवि आपसे भी लूंगा आखिर में।
जो चूंकि आप तो लगातार फील्ड में भी हैं, नेताओं से मिल भी रहे हैं, बातचीत भी कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी के जो जमीनी स्तर के कार्यकर्ता हैं उनमें किस बात की चर्चा, किस तरह की हलचल इस वक्त है इस पूरी खबर को लेकर? रवि।
बात यह है कि जो सबसे बड़ा सवाल था बंटवारे का, सीट बंटवारे का, वो साफ हो चुका है। लेकिन थोड़ी सी समस्या आरएलडी को लेकर है, क्योंकि आरएलडी को लेकर जिससे कि सात सीटों का बंटवारा किया गया था अखिलेश यादव की तरफ से, अभी वो चीजें पूरी साफ नहीं है कि वो बीजेपी के साथ जा रही है, अभी समाजवादी पार्टी या गठबंधन के साथ में है।
हम्म
अपना दल कमेरावादी पल्लवी पटेल हैं, उनको लेकर भी सीटों, सीट देनी थी, लेकिन जिस तरीके से वो पीछे फार्मूले को लेकर समाजवादी पार्टी चल रही थी और राज्यसभा चुनाव को लेकर पल्लवी पटेल की नाराजगी दिखाई दी, स्वामी प्रसाद मौर्य की नाराजगी दिखाई दी, तो ऐसे में एक सवाल जरूर है।
हम्म
ऐसे में भी जो और दल है वो साथ में कहीं ना कहीं उनको भी उम्मीद है समाजवादी पार्टी से कि उनके भी खाते में कुछ जाएगा। समाजवादी पार्टी के लोग हैं जो सभी अपनी सीटों पर अपनी तैयारी कर रहे हैं कांग्रेस की तरह ही। आ, उन, उन जो पहले चुनाव लड़ चुके हैं या यूं कहें कि जो विधानसभा चुनाव लड़ चुके थे, हार गए थे, या वो लोग जो जीते हुए थे, तो उनमें भी कई ऐसे लोग हैं जो इस बार लोकसभा चुनाव लड़ना चाहते हैं।
ठीक। हम्म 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 हम्म
तो उनमें कहीं ना कहीं जमीनी स्तर पर जरूर एक चर्चा जरूर है कि समाजवादी पार्टी एक अच्छा जो उसका जो।
ठीक है। हम्म चलिए, बहुत शुक्रिया आपका रवि तमाम जानकारी और उस पूरी बातचीत के लिए। डॉक्टर राजीव शर्मा जी आपका बहुत शुक्रिया और साथ ही मनीष अग्रवाल जी आपका बहुत शुक्रिया सर जुड़ने के लिए, इंडिया न्यूज के साथ अपना वक्त देने के लिए। तो अभी ये चर्चाएं हैं, ये चर्चा कितनी ज्यादा और गर्म होती है या ये खबर कितनी पुख्ता और कितनी जल्दी हो जाती है, ये देखना होगा कि अखिलेश यादव क्या केंद्र की राजनीति में जाएंगे, क्या फिर से सांसदी का चुनाव लड़ेंगे या फिर वो यूपी विधानसभा में रहकर, प्रदेश के अंदर ही रहकर सरकार को घेरने की कोशिश करेंगे। नमस्कार।